नमस्कार, इसमें हम बात करने वाले हैं UPSSSC PET का जो उनतीस तारीख को एग्जाम होने वाला है उसको टारगेट करते हुए current affair का सेशन। लेकिन यह यह सेशन इंपॉर्टेंट होगा सभी एग्जामों के लिए, जहाँ जहाँ ये 2022 से 2023 अक्टूबर तक का current affair है और इसको हम टारगेट कर रहे हैं जो bihar_shikshak_bharti होने वाली है 2.0 यानी कि दूसरी फेज की जो वैकेंसी आने वाली है उसके लिए भी ये सेशन इंपॉर्टेंट रहने वाला है। चलिए आज छोटा सेशन होगा, लेकिन कल जो सुबह आपको 7 बजे मिलेगा लगभग एक घंटे का सेशन, जिसमें हम कवर करेंगे लगभग 100 क्वेश्चन जो कि पेट के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस महत्वपूर्ण सेशन की। इसमें कम क्वेश्चन आज, आज इंडियन ग्रैंड प्रिक्स 2023 किसने जीता है? फ्रांसिस्को बगानिया, मार्को बेजेन, बेजेंची, जॉर्ज मार्टिन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इंडियन ग्रैंड प्रिक्स 2023 का खिताब जीता है किसने? मार्को बेचेंजी ने। ऑप्शन बी करेक्ट है। दूसरा क्वेश्चन है, एशियन गेम्स में अर्धशतक लगाने वाली पहली महिला खिलाड़ी कौन बन गई है? मिताली राज, हरमनप्रीत कौर, शेफाली वर्मा या फिर स्मृति, स्मृति मंधाना। तो ये हैं Shefali Verma, option C correct है। भारत की पहली green hydrogen fuel cell bus को किस राज्य यूटी में लॉन्च किया गया? हिमाचल प्रदेश, दिल्ली, असम या फिर जम्मू कश्मीर में। इसको लॉन्च किया गया है दिल्ली में, ऑप्शन बी सही है। एशियन गेम्स 2023 में भारत ने पहला स्वर्ण पदक किस खेल में जीता है? तैराकी, क्रिकेट, निशानेबाजी या फिर टेबल टेनिस। किसमें जीता है? निशानेबाजी में, ऑप्शन सी करेक्ट है। बोरलाग फील्ड अवार्ड 2023 के लिए किसे चुना गया है? स्वाति नायक, अंजना घोष, सविता सेठ या फिर रुचिरा कंबोज। ये चुना गया है किसको? स्वाति नायक को, ऑप्शन ए करेक्ट है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, 18 सितंबर 2023 को संचालित ऑपरेशन सजग कौन सा है? ऑपरेशन सजग का संबंध किससे है? भारतीय तटरक्षक बल, भारतीय थल सेना, भारतीय वायुसेना या फिर भारतीय नौसेना। तो 18 सितंबर 2023 को संचालित ऑपरेशन सजग का जो संबंध है वह है भारतीय तटरक्षक बल से, that means A will be correct. किस राज्य में स्थित वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व भारत का चौवनवां टाइगर रिजर्व बन गया है? उत्तर प्रदेश, गुजरात, मध्य प्रदेश या फिर राजस्थान में। यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यह है कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। कौन सा है? वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व, जो कि है भारत का चौवनवां टाइगर रिजर्व, मध्य प्रदेश में है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्रिकेट की तीनों फॉर्मेट यानी टी ट्वेंटी, वनडे और टेस्ट में नंबर 1 टीम कौन बन गया है? इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया, भारत या फिर श्रीलंका। यह, यह कौन है? यह भारत बन गया, यानी टी ट्वेंटी में भी नंबर 1 है, वनडे में भी और टेस्ट में भी नंबर 1 टीम है भारत। ऑप्शन सी करेक्ट है।
आदि गुरु शंकराचार्य की 108 फीट की स्टैचू ऑफ वेलनेस वननेस का अनावरण किस राज्य में किया गया है? कौन सा है? स्टैचू ऑफ वननेस का अनावरण किस राज्य में किया गया है? राजस्थान, केरल, तेलंगाना या फिर मध्य प्रदेश में। तो आदि गुरु शंकराचार्य की जो 108 फुट की स्टैचू ऑफ वननेस का अनावरण किया गया है वह किया गया है मध्य प्रदेश में। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नारी शक्ति वंदन अधिनियम के तहत कौन सा है? नारी शक्ति वंदन अधिनियम के तहत लोकसभा और राज्यसभा विधानसभाओं में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत सीट आरक्षण कर दिया गया है? तीस प्रतिशत, इकतीस प्रतिशत, तैंतीस प्रतिशत या फिर बीस प्रतिशत। यह किया गया है कितना? तो किया गया है तैंतीस प्रतिशत। ऑप्शन सी करेक्ट है। एरिका रॉबिन किस देश के लिए पहली मिस यूनिवर्स कंटेंटेस्ट कंटेस्टेंट चुनी गई हैं? भारत, श्रीलंका, कनाडा या फिर पाकिस्तान। कौन है? एरिका रॉबिन यह चुनी गई हैं किस देश के लिए? पाकिस्तान के लिए। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। किस राज्य की पायल छाबड़ा देश की पहली महिला पैरा कमांडो बनी है? कौन है? ये पायल छाबड़ा हैं। और किस देश की पहली महिला पैरा कमांडो बनी है? हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, उत्तर प्रदेश या फिर मध्य प्रदेश। तो ये बनी है हरियाणा की। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य में स्कूल ऑफ एमिनेंस की शुरुआत की गई है? पंजाब, हरियाणा, झारखंड या फिर उत्तर प्रदेश। कौन सा है? स्कूल ऑफ एमिनेंस की शुरुआत की गई है कहाँ पर? पंजाब में, हरियाणा में, झारखंड में या फिर उत्तर प्रदेश में। तो यह किया गया है पंजाब में। Option number A will be right. Bharat का पहला लाइट हाउस उत्सव कहाँ आयोजित हुआ है? गुजरात, राजस्थान, गोवा या फिर महाराष्ट्र में। कौन सा है उत्सव? कौन सा है? लाइट हाउस उत्सव ये भारत का पहला है और यह आयोजित हुआ है गोवा में। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। भारत की पहली सोलर सिटी कौन बन गई है? सोलर सिटी कौन बनी है भारत की? सांची, कोलकाता, नागपुर या फिर जयपुर। ये सांची है, रांची नहीं है, ध्यान दीजिएगा। ये है Sanchi. Option number A correct है। इंटरनेशनल एमी अवार्ड पाने पहली भारतीय महिला कौन बनी है? रवीना टंडन, आलिया भट्ट, एकता कपूर या फिर दीपिका पादुकोण। ये बनी है Ekta Kapoor. Option C correct हो जाएगा। काजी फैज ईसा किस देश के उनतीसवीं मुख्य न्यायाधीश बनी है? कौन है? काजी फैज ईसा। बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान या फिर इंडोनेशिया। सेवनटीन नंबर की बात करते हैं, यह है Pakistan. Option number B will be correct. किस भारतीय एयरलाइंस ने प्रोजेक्ट अभिनंदन की शुरुआत की है? SpiceJet, Air India, Air Asia या फिर गो एयर।
शुरुआत की है किसने? एयर इंडिया ने। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। किस देश ने आधिकारिक तौर पर रूस के वैगनर ग्रुप को आतंकवादी संगठन घोषित किया है? रूस, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका या फिर ब्रिटेन ने? तो घोषित किया है किसने? ब्रिटेन ने। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। किस रोग से पीड़ित मरीजों के लिए प्रतिवर्ष 22 सितंबर को दुनिया भर में विश्व गुलाब दिवस मनाया जाता है? लकवा, कैंसर, एड्स या फिर टीबी। यानी कि किस जो ऐसा एक रोग है जिससे जो मरीज पीड़ित होता है उसको विश्व गुलाब दिवस के रूप में मनाया जाता है, वह रोग कौन सा है? तो वह रोग है cancer. Option number B correct है। 21 सितंबर 2023 को दुनिया भर में मनाए गए विश्व अल्जाइमर दिवस की थीम क्या रखी गई है? No dementia no Alzheimer's, let's talk about dementia, never too early never too late, remember me always remember. तो 21 सितंबर को मनाया गया है कौन सा? विश्व अल्जाइमर दिवस, और इसकी थीम है never too early never too late. Option number C correct हो जाएगा। सेशन को यहीं तक रखते हैं और कल आपको मिलेगा लगभग एक घंटे का सेशन, इसमें सौ को सौ लगभग सौ क्वेश्चन हमने कवर किया, कवर करेंगे तो है। और कल आपको लगभग मिलेगा एक घंटे की वीडियो, इसमें आपको कंप्लीट सौ क्वेश्चन मिलने वाले हैं, वो सुबह सात बजे मिलने वाला है। चलिए, किस केंद्र शासित प्रदेश में स्थित उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम, कौन सा नाम, यानी उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर शहीद कैप्टन तुषार महाजन रेलवे स्टेशन रखा गया है? जम्मू कश्मीर, पंजाब, पुदुचेरी या फिर उत्तर प्रदेश। तो यह एक ऐसा स्टेशन है जिसका नाम बदल दिया गया है और यह है Jammu Kashmir. Option number A correct है, इसका नाम बदल करके। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। किस राज्य में स्थित होयसला मंदिर यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में, कौन सा मंदिर? होयसला मंदिर यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भारत का बयालीसवां यानी फोर्टी टूवां स्थल बनी, बना है। उड़ीसा, कर्नाटक, तमिलनाडु या फिर मध्य प्रदेश। तो यह है Karnataka. Option number B correct हो जाएगा। ये होयसला जो मंदिर है यह कर्नाटक में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही है। भारत के पुराने संसद भवन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? संविधान मंदिर, संविधान घर, संविधान सदन या फिर संविधान शाला। यानी कि जो भारत का पुराना संसद भवन था उसका नया नाम कर दिया गया है और यह है संविधान सदन कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। किस भारतीय स्थल को हाल ही में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की सूची में शामिल किया गया है? यानी कि कौन सा भारतीय स्थल है जिसको वर्ल्ड हेरिटेज साइट की सूची में शामिल किया गया है? Statue of equality, Bharat Mandapam, Shanti Niketan या फिर स्टैचू ऑफ यूनिटी। किसको शामिल किया गया है? तो शामिल किया गया है शांति निकेतन को। ऑप्शन नंबर सी सही है।
चलिए बढ़ते हैं आगे। 17 सितंबर 2023 से केंद्र सरकार ने कारीगरों, शिल्पकारों और मजदूरों को ऋण देने के लिए किस योजना को शुरू किया है? पीएम कार्यकारी योजना, पीएम विश्वकर्मा योजना, पीएम शक्ति बल योजना या फिर पीएम कारोबार योजना। योजना कौन सी है? तो योजना है पीएम विश्वकर्मा योजना। इंपॉर्टेंट योजना है, इसको आप लिख करके रट करके याद करके जाइएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। पुरुष एशिया कप 2023 यानी कि पुरुष एशिया कप 2023 का खिताब किसने जीता है? पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका या फिर भारत ने? पुरुष एशिया कप 2023 का खिताब किसने जीता है पूछा गया है। तो यह जीता है कौन? भारत ने जीता है। और कौन जीत सकता है? 15 सितंबर 2023 को दुनिया भर में मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस की थीम क्या रखी गई है? Democratic world is safe choice, empowering the next generation, democracy always being human और नेशन नीड गुड डेमोक्रेसी। तो अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस की थीम क्या थी या फिर क्या रखी गई है? तो जो इसकी थीम थी वह थी empowering the next generation. Option number B correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। वनडे एशिया कप में सर्वाधिक विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज कौन है? Kuldeep Yadav. One day Asia cup की बात की जा रही है, कुलदीप यादव, युजवेंद्र चहल, रविंद्र जडेजा या फिर जसप्रीत बुमराह। तो ये कौन है गेंदबाज? ये है रविंद्र जडेजा। किसमें, किसमें, किस कप में? एशिया कप में। किसमें? वनडे में। अगला क्वेश्चन, यूएस ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? Aryna Sabalenka, Coco Gauff, Gabriela Dabrowski या फिर एरिन राउटलिम्फे। यह जीता है किसने? बिल्कुल सही, कोको गाफ ने जीता है। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। कितने वैज्ञानिकों को वर्ष 2022 का शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया गया है? 10, 11, 12 या फिर 14। कौन सा पुरस्कार दिया गया है? शांति स्वरूप भटनागर 2022 का। कितने लोगों को दिया गया है? 10, 11, 12 या फिर 14 लोगों को दिया गया है। यह दिया गया है 12 लोगों को। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। Sorry, next question, US Open 2023 में पुरुष एकल खिताब किसने जीता? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला भी और ऊपर वाला भी। यूएस ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? नोवाक जोकोविच, डेनियल मेदवेदेव, जे सैलिसबरी या फिर Carlos Alcaraz. US Open, US Open 2023 की बात की जा रही है, तो इस खिताब के विजेता कौन है? तो है नोवाक जोकोविच। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। यह भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शहर में भारत का पहला भूमिगत बिजली ट्रांसफार्मर स्टेशन स्थापित किया गया है? बेंगलुरु, जबलपुर, अहमदाबाद या फिर बीकानेर। तो यह है Bengaluru. Option number A correct है। अगले क्वेश्चन में पढ़ते हैं, किस वर्ष 2023 के doctor VG Patel memorial award से सम्मानित किया गया है?
अडार पूनावाला यानी किसको किया गया सम्मानित? सत्यजीत मजुमदार, मुकेश अंबानी, अजीम प्रेमजी। तो यह जो सम्मानित किया गया है किसको? सत्यजीत मजुमदार को, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। किस सुंदरी ने इंटरनेशनल इंडिया 2023 का खिताब जीता है? कौन सा? मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता है? प्रवीणा अंजना, गीतिका राव, मधु चावला या फिर अनन्या शर्मा। थर्टी सिक्स की बात कर रहे हैं, ये जीता है प्रवीण अंजना ने, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। किस फुटबॉल टीम ने डुरंड कप 2023 का खिताब जीता है? Indian Navy F T, Goa F C, Hyderabad F C या फिर मोहन बागान एस जी। तो डुरंड कप 2023 का ये संबंधित किससे है? फुटबॉल से संबंधित। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि डुरंड कप किससे रिलेटेड है या फिर संबंधित है, तो यह संबंधित है किससे? फुटबॉल से। और इस बार डुरंड कप की विजेता कौन सी टीम है आपसे पूछा जा रहा है, तो यह है Mohun Bagan S G, option number D correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। 2 सितंबर 2023 को भारत का पहला अब तक का बत्तीसवां सौर मिशन सफलतापूर्वक लॉन्च हुआ है, जिसका नाम क्या है? Kalam M one, Aditya L one, Atal K one या फिर Surya A one. Important question है। 2 सितंबर को लॉन्च किया गया है और यह हो सकता है कि आपके एनुअल एग्जाम में छप जाए। तो थर्टी एट नंबर की बात कर रहे हैं तो यह है Aditya L one, option number B correct है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। वर्ष 2023 के रमन मैग्सेसे अवार्ड से सम्मानित चार संयुक्त विजेताओं में कौन भारतीय व्यक्ति शामिल है? Doctor Anish Khanna, Sudhir Chaudhary, doctor Ravi Kannan R या फिर अर्नव गोस्वामी। तो 2023 के रमन मैग्सेसे अवार्ड से सम्मानित जो चार संयुक्त विजेता हैं उनमें से <clears throat> एक भारतीय शामिल हैं, वह कौन है आपसे पूछा जा रहा है, वो हैं doctor Ravi Kannan R, option number C correct है। रेलवे बोर्ड की प्रथम महिला, रेलवे बोर्ड की प्रथम महिला चेयरपर्सन कौन बनी है? रिया कुमारी वर्मा, जया वर्मा सिन्हा, अंकिता सिंह राव या फिर प्रियांजलि पाठक। तो रेलवे बोर्ड की जो पहली महिला चेयरपर्सन बनी हैं वे हैं Jaya Verma Sinha, option number B सही है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। पाकिस्तान में भारत की पहली महिला आईएफएस अधिकारी कौन बनी है? कहाँ पर? पाकिस्तान में। मीनाक्षी शर्मा, गीतिका श्रीवास्तव, रीता अग्रवाल या फिर अमीषा देवगन। तो पाकिस्तान में जो भारत की पहली महिला आईएफएस अधिकारी हैं वो बनी हैं Geetika Srivastava, that means B will be correct. Miss Earth India 2023 का खिताब किस सुंदरी ने जीता है? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब अलका जैन, गायत्री चौधरी, प्रियन सेन या फिर मानुषी शर्मा। 42 की बात कर रही है, कर क्या जा रहा है, तो यह है Priyan Sen, option number C correct है।
किस देश ने दुनिया की पहली एथेनॉल से चलने वाली कार लॉन्च की है? किससे? एथेनॉल से। ऑस्ट्रेलिया, जापान, जर्मनी या फिर भारत ने। किसने लॉन्च की है? तो यह लॉन्च किया है भारत ने। ऑप्शन डी करेक्ट है। दुनिया की पहली एथेनॉल से चलने वाली कार, यह सौभाग्य हमारे भारत को प्राप्त हुआ है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन है? वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन है? दिलप्रीत सिंह, नीरज चोपड़ा, मनप्रीत सिंह या फिर योगेश्वर दत्त। ये हैं नीरज चोपड़ा, भाला फेंक। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है, इनका संबंध है भाला फेंक से। जिस स्थान पर चंद्रयान थ्री का मून लैंडर उतरा है वह स्थान अब क्या कहलाएगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी है। महालक्ष्मी, भारत नगर, शिव शक्ति या फिर इंडिया लैंड। जिस स्थान पर भारत का चंद्रयान लैंड किया है वो स्थान क्या कहलाएगा? आपका है शिव शक्ति कहलाएगा। Option number D C correct है, यह भारत के लिए बड़े गर्व की बात है। Option number C will be correct. चलिए इस सेशन की यदि आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का। पाकिस्तान में भारत की पहली महिला आईएफएस अधिकारी कौन बनी है? मीनाक्षी शर्मा, गीतिका श्रीवास्तव, रीटा अग्रवाल या फिर अमीषा देवगन। तो ये बनी है Geetika Srivastava. Option number B correct हो जाएगा। मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब, खिताब देख लीजिएगा। मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब किस सुंदरी ने जीता है? अलका जैन, गायत्री चौधरी, प्रियन सेन या फिर मानुषी शर्मा ने। तो मिस अर्थ इंडिया 2023 का खिताब जीता है प्रिय प्रियन सेन ने। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा करेक्ट। किस देश ने दुनिया की पहली, किस देश ने दुनिया की पहली एथेनॉल से चलने वाली कार लॉन्च की है? ऑस्ट्रेलिया, जापान, जर्मनी या फिर भारत ने। पूछ रहा कौन से देश ने लॉन्च किया है? तो यह क्या है? भारत ने लॉन्च किया है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। किससे? एथेनॉल से चलने वाली कार। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप कौन सा है? वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण जीतने वाले दिलप्रीत सिंह, नीरज चोपड़ा, मनप्रीत सिंह या फिर योगेश्वर दत्त। तो ये खिलाड़ी जो सबसे पहले बने हैं वो हैं नीरज चोपड़ा। कहाँ पे? वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले। ऑप्शन नंबर बी सही है। जिस स्थान पर चंद्रयान थ्री का मून लैंड, लैंडर उतरा है वह स्थान अब क्या कहलाएगा? महालक्ष्मी, भारत नगर, शिव शक्ति या फिर इंडिया लैंड। तो जिस स्थान पर चंद्र चंद्रयान थ्री का मून लैंडर उतरा है वह स्थान अब शिव शक्ति के नाम से जाना जाएगा। किसके नाम से जाना जाएगा? शिव शक्ति के नाम से जाना जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सी ऑप्शन करेक्ट है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। चंद्रयान के जिस स्थान पर चंद्रयान, चंद्रमा के जिस, जिस स्थान पर चंद्र चंद्रयान टू ने अपने पदचिन्ह छोड़े हैं वह पॉइंट अब क्या कहलाएगा? ये चंद्रयान थ्री है, वह पॉइंट अब क्या कहलाएगा ये देख लेते हैं।
हिंदुस्तान पॉइंट, तिरंगा पॉइंट, कलाम पॉइंट या फिर भाभा पॉइंट। तो वह स्थान अब किसके नाम से जाना जाएगा? अब वह जाना जाएगा तिरंगा पॉइंट के नाम से। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। पीएम मोदी ने किस तारीख को प्रतिवर्ष देश भर में राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाने की घोषणा की है? 19 अगस्त, 21 अगस्त, 23 अगस्त या फिर 25 अगस्त को। कब की है? तेईस अगस्त को। आपको पता होगा कि 23 अगस्त को जो है चंद्रयान थ्री ने चंद्रमा पर लैंड किया था, इसीलिए अब 23 अगस्त को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे मिला है? ऋतिक रोशन, अक्षय कुमार, अल्लू अर्जुन या फिर सनी देओल। किसमें? उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का जो पुरस्कार मिला है वह मिला है किसको? अल्लू अर्जुन को मिला है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। ये जो जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले पेट के एग्जाम के लिए। उसके साथ साथ कोई सा भी एग्जाम आप दे रहे हैं उसमें भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा यह सेशन। राष्ट्रीय स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में पहला स्थान किस शहर का शहर को मिला है? आगरा, इंदौर, श्रीनगर या फिर जयपुर। तो ये कौन सा नगर है? यह है इंदौर। इंदौर को मिला है सबसे स्वच्छ शहर का खिताब। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। ब्रिक्स समूह के लिए नए सदस्य देशों के रूप में कितने देशों को चुना गया है? तीन, चार, छः या फिर आठ। किसके लिए? ब्रिक्स समूह के लिए नए सदस्य देशों के रूप में कितने देशों को चुना गया है? तो चुना गया है छह देशों को। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में भारत का पहला एआई आधारित स्कूल खोला गया है? कौन सा एआई आधारित स्कूल खोला गया है? गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश या फिर केरल में। सबसे पहला जो स्कूल खोला गया है यह खोला गया है केरल में। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। वैसे भी आपको पता है कि भारत केरल जो है साक्षरता के मामले में सबसे ऊपर है, इसलिए यहाँ पर खोला गया एआई आधारित स्कूल। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। विश्व रेसलिंग चैंपियनशिप 2023 में भारत की किस रेसलर ने कांस्य पदक जीता है? विनेश फोगाट, अंतिम पंघाल, मीनू कुमारी या फिर प्रिया भनोट। किसमें? विश्व रेसलिंग चैंपियनशिप 2023 में कांस्य पदक प्राप्त करने वाले खिलाड़ी कौन है? वो है Antim Panghal. Option number B correct है। पीएम किसान एआई चैटबॉट किसान ई मित्र को किसने लॉन्च किया है? पीयूष गोयल, अनुराग ठाकुर, स्मृति ईरानी या फिर कैलाश चौधरी ने इसको लॉन्च किया है? कैलाश चौधरी ने। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन लेते हैं। भारतीय मूल की किस लेखिका के उपन्यास वेस्टर्न लेन को बुकर पुरस्कार 2023 के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है? कौन सा उपन्यास है? वेस्टर्न लेन। और नामित किसके लिए किया गया है? बुकर पुरस्कार 2023 के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है। सौम्या स्वामीनाथन, चेतना मारू, प्रीति बाथम या फिर कृतिका खेर। यह है Chetna Maru, option number B correct हो जाएगा। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई ने किसे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय सीजन के लिए ऑफिशियली पार्टनर चुना है? Airtel India, Tata power, Tech Mahindra या फिर एसबीआई लाइफ। किसको चुना गया है? वो है SBI life, that means D will be correct. प्रश्न फिफ्टी फाइव, फिफ्टी सिक्स की बात करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? कौन सा अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? 19 दिसंबर, 20 सितंबर, 21 सितंबर या फिर 22 सितंबर। तो अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है 21 सितंबर को, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार को कितनी कैटेगरी में दिए जाने की घोषणा हुई है? कौन सा पुरस्कार है? राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार को कितने कैटेगरी में दिए जाने की घोषणा की गई है? 3, 4, 5 या फिर 6। तो यह किया गया है कितने कैटेगरी में? 4 कैटेगरी में, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। भारत सरकार हाल ही में किस देश के नागरिकों के लिए वीजा सर्विस को सस्पेंड कर दिया है? पाकिस्तान, तुर्की, यूक्रेन या फिर कनाडा। सस्पेंड किसके लिए किया है? सस्पेंड किया है कनाडा के लिए, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन लेते हैं। चलिए, आईएसएसएफ विश्व कप में महिलाओं को, महिलाओं की 10 मीटर एयर राइफल प्रतिस्पर्धा में किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता है? मनु भाकर, अपूर्वी चंदेला, एलावेनिल, अ, क्वारीवाल, क्लारीवाल है या फिर नेहा सिन्हा ने। तो यह जीता किसने? बिल्कुल सही, एलावेनिल क्लारीवाल ने, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। स्किल्स ऑफ व्हील्स 60 की बात कर रहे हैं। स्किल्स ऑफ व्हील्स पहल किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? शिक्षा मंत्रालय, वित्त मंत्रालय, कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय या फिर डी ग्रामीण विकास मंत्रालय। यह शुरू किया गया है कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के द्वारा, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न लेते हैं। भारत की जी ट्वेंटी, जी ट्वेंटी अध्यक्षता पर पीपुल्स जी ट्वेंटी नामक ई पुस्तक का अनावरण किसने किया है? यानी कि जब भारत ने जी ट्वेंटी की अध्यक्षता की उसी समय पीपुल्स ट्वेंटी नामक ई पुस्तक का अनावरण किसने किया? अमित शाह, एस जयशंकर, अनुराग ठाकुर या फिर अपूर्व चंद्रा ने।
आई होप आप इसको जानते होंगे, वो है Apoorva Chandra. Option D correct हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Yashobhoomi India International Convention and Expo Centre का उद्घाटन किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में किया गया? लद्दाख, असम, बिहार या फिर दिल्ली में? कौन सा? Yashobhoomi India International Convention and Expo, Yashobhoomi India International Convention and Expo का जो उद्घाटन है वह किया गया है कहाँ पर? जी बिल्कुल सही, दिल्ली में किया गया है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नमो ग्यारह सूत्री कार्यक्रम की शुरुआत किस राज्य में की गई है? कौन सा? नमो इलेवन सूत्री कार्यक्रम की शुरुआत किस राज्य में की गई है? बिहार, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र या फिर केरल में? इसकी शुरुआत की गई है महाराष्ट्र में। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। ध्यान दीजिएगा, नमो इलेवन सूत्री कार्यक्रम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके पॉइंट ऑफ व्यू से, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला क्वेश्चन, मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना की शुरुआत किस राज्य में की गई है? कौन सी है? मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना बिहार, असम, मध्य प्रदेश या फिर हरियाणा में? तो इसका जो शुरुआत की गई है वो की गई है मध्य प्रदेश में। मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना मध्य प्रदेश में इसकी शुरुआत की गई है। चलिए, एशिया कप में सर्वाधिक विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज कौन बने हैं? किसकी बात हो रही है? एशिया कप की बात हो रही है। कुलदीप यादव, रविंद्र जडेजा, जसप्रीत बुमराह या फिर मोहम्मद सिराज ने। किसने लिया है सबसे ज़्यादा विकेट? तो ये लिया है रविंद्र जडेजा ने। किसमें? एशिया कप में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। सिक्सटी सिक्स की बात कर रहे हैं। पांचवी राष्ट्रीय व्हील चेयर रग्बी चैंपियनशिप, कौन सा? पांचवी राष्ट्रीय व्हील चेयर रग्बी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता? महाराष्ट्र, राजस्थान, उत्तर प्रदेश या फिर बिहार ने। इसके विजेता कौन है? इसके विजेता हैं Maharashtra. Option number A correct हो जाएगा, महाराष्ट्र इसका विजेता है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। इंडोनेशिया 2023 में पुरुष एकल खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? किसकी बात हो रही है? इंडोनेशिया मास्टर 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? किरण जॉर्ज, लक्ष्य सेन, कू ताकाहाशी या फिर प्रियांशु रावत ने। तो इस खिताब को जीता है किरण जॉर्ज ने। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। वर्ष 2022 के शांति स्वरूप भटनागर, कब की? वर्ष 2022 के शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार के लिए कितने वैज्ञानिकों को चुना गया है? 10, 11, 12 या फिर 13। 10, 11, 12 या फिर 13, इनमें से कितने वैज्ञानिकों को चुना गया है शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार के लिए? चुना गया है 12 वैज्ञानिकों को। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा।
नई दिल्ली जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान किस संघ को जी ट्वेंटी का अस्थायी सदस्य के रूप में शामिल किया गया है? कब? जी नई दिल्ली जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान किस संघ को जी ट्वेंटी का अस्थायी सदस्य के रूप में शामिल किया गया है? आसियान, अफ्रीकन यूनियन, सार्क या फिर ओपेक। जो इस चारों संघ दिए गए हैं, इन चारों संघों में से किस एक संघ को शामिल किया गया है अस्थायी सदस्य के रूप में? वो है African Union. Option number B correct हो जाएगा। अब अफ्रीकन यूनियन में कितने देश आते हैं आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है, आप इसको जानते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सत्तर की बात कर रहे हैं। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान भारत ने वर्ष 2024 में होने वाली जी ट्वेंटी की अध्यक्षता किस देश को सौंपी है? इंडोनेशिया, यूएसए, जापान या फिर ब्राज़ील। सौंपी है किसको? ब्राज़ील को। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 71, किस राज्य में मोबाइल ऐप सरपंच संवाद, कौन सा मोबाइल ऐप सरपंच संवाद का अनावरण किया गया है? बिहार, राजस्थान, असम या फिर हरियाणा में? यह किया गया है असम में। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। हाल ही में किस भारतीय राज्य ने सेवा क्षेत्र के लिए नई नीति को मंजूरी दी है? बिहार, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या फिर उत्तराखंड। किसके लिए? भारतीय राज्य ने सेवा क्षेत्र के लिए नई नीति को मंजूरी किसने दी है? तो यह मंजूरी दी है उत्तराखंड, उत्तराखंड ने, यानी कि उत्तराखंड के द्वारा इस नीति को मंजूरी दिया गया है। बढ़ते हैं आज के अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। कौन सी विमान निर्माता कंपनी भारतीय वायुसेना को सी टू नाइन फाइव यानी सी टू नाइन्टी फाइव परिवहन विमानों की डिलीवरी शुरू कर दी है? Lockheed Martin, Airbus, Dassault Aviation या फिर बोइंग ने? यह किया गया है एयरबस के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। G twenty sustainable finance working group कौन सा है? G twenty sustainable finance working group की बैठक कहाँ आयोजित की गई है? वाराणसी, जयपुर, पटना या फिर नैनीताल में? तो ये किया गया है वाराणसी में। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में सबसे तेज 150 विकेट लेने वाले भारतीय स्पिनर कौन बने हैं? किसमें? वनडे, जिसको ओडीआई बोला जाता है, ODI one day international. Yuzvendra Chahal, Ravichandran Ashwin, Shardul Thakur या फिर कुलदीप यादव। तो 150 विकेट लेने वाले यानी सबसे तेज 150 विकेट लेने वाले खिलाड़ी हैं Kuldeep Yadav. That means option D correct हो जाएगा।
वनडे नेशनल क्रिकेट में किस खिलाड़ी ने सबसे तेज तेरह हज़ार रन पूरे किए हैं? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें वनडे में बाबर आजम, स्टीव स्मिथ, विराट कोहली या फिर डेविड वार्नर। सबसे तेज तेरह हज़ार रन बनाने वाले कौन खिलाड़ी हैं? वह है Virat Kohli. Option C correct है। एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड ने ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के लिए किसके साथ समझौता किया है? Nayara energy, Tata green, Adani green या फिर इनमें से कोई नहीं। बात सेवेंटी सेवन की की जा रही है, वो है Nayara energy. Option number A correct हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नई दिल्ली में वन वीक वन लैब, कौन सा है? One week one lab programme को किसने लॉन्च किया है? राजनाथ सिंह, एस जयशंकर, डॉक्टर जितेंद्र सिंह या फिर अनुराग ठाकुर ने। सेवेंटी एट की बात कर रहे हैं हम, तो ये हैं कौन? Doctor Jitendra Singh. Option number C correct है। इंडोनेशिया मास्टर्स 2023 में पुरुष एकल खिताब किस खिलाड़ी ने जीता? किरण जॉर्ज, लक्ष्य सेन, कू ताकाहाशी या फिर प्रियांशु रावत। किसमें? इंडोनेशिया मास्टर्स 2023 में पुरुष एकल का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता? ये खिलाड़ी है किरण जॉर्ज नामक। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है। सैफ अंडर 16 चैंपियनशिप 2023 से खिताब किस टीम ने जीता? A Bharat, B Bangladesh, C Bhutan या फिर डी पाकिस्तान। कौन सा है? सैफ अंडर 16 चैंपियनशिप 2023 से खिताब जीता किसने? तो यह जीता है भारत ने। ऑप्शन ए करेक्ट है। वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में किसने कांस्य पदक जीता है? किसमें? वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में 2023 में कांस्य पदक जीतने वाले खिलाड़ी कौन है? श्रीकांत किदाम्बी, लक्ष्य सेन, एच एस प्रणय या फिर पारुपल्ली कश्यप। सॉरी, तो ये खिलाड़ी हैं S sorry H S Prannoy. Option number C correct है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। एशियाई तटरक्षक एजेंसियों के प्रमुखों की बैठक कहाँ आयोजित हुई? एशियाई तटरक्षक एजेंसियों के प्रमुखों की बैठक कहाँ आयोजित हुई? इस्तांबुल, मुंबई, जकार्ता या फिर तेहरान। ये बैठक हुई है, ये बैठक हुई है इस्तांबुल में। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। चलिए, स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप का आयोजन कहाँ किया जाएगा? कौन सा? स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप का आयोजन कहाँ किया जाएगा? पटना में, लखनऊ में, जयपुर में या फिर चेन्नई में। तो स्ट्रीट क्रिकेट चाइल्ड विश्व कप का आयोजन किया जाएगा चेन्नई में। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा।
एक्सरसाइज ब्राइट स्टार 23 की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? कौन सा है? एक्सरसाइज ब्राइट स्टार 23 की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? कतर, भारत, मिस्र या फिर ईरान। तो यह देश कर रहा है कौन सा मेजबानी? मिस्र कर रहा है। ऑप्शन सी करेक्ट है। बीसवें आसियान भारत शिखर सम्मेलन कौन सा? बीसवें आसियान भारत शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जाएगा? नई Delhi, B Dubai, C Kuala Lumpur या फिर डी जकार्ता में। तो इसका आयोजन किया जाएगा जकार्ता में। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। जकार्ता कहाँ पर है? इंडोनेशिया में है। बढ़ते हैं अपने आज के अगले क्वेश्चन की तरफ। और अगला क्वेश्चन है जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन कौन सा? जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 का थीम क्या है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। One earth one family one future क्या है? One earth one family one future. ठीक, दूसरा है बी यानी कि बी ग्लोब टुगेदर, सी है वर्ल्ड इजी फैमिली या फिर डी है इनमें से कोई नहीं। तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 की थीम है one earth one family one future. Option number A correct है। क्या है? ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। One earth one family one future इसका थीम है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। भारत की पहली सोलर सिटी कौन सी है? A Sanchi, B Varanasi, C Indore या फिर डी पुणे। बात हो रही है सोलर सिटी की, तो भारत की जो सबसे पहली सोलर सिटी है वो है Sanchi. Option number A correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, उन्नीसवें एशियाई खेलों के लिए भारतीय दल के ऑफिशियल स्पॉन्सर के रूप में किसे नामित किया गया है? किसके लिए? ऑफिशियल स्पॉन्सर किसमें? उन्नीसवें एशियाई खेलों के लिए। अमूल, पेटीएम, जियो या फिर एयरटेल इंडिया। यह कंपनी है Amul. Option number A correct है। भारत की अध्यक्षता में आयोजित जी ट्वेंटी समिट में कितने देशों को गेस्ट कंट्री के रूप में आमंत्रित किया गया है? सात, बी आठ, सी नौ या फिर डी दस। तो जी ट्वेंटी समिट में जो गेस्ट कंट्री के रूप में आमंत्रित किया गया था वो किया गया था नौ देशों को। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। भारत के पहले यूपीआई एटीएम को किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? भारत का पहला यूपीआई एटीएम कौन लॉन्च किया, ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है। एयरटेल पेमेंट बैंक, दूसरा है हिटाची पेमेंट सर्विसेज, तीसरा है बजाज फाइनेंस या फिर चौथा है आदित्य बिरला कैपिटल। तो सबसे पहले जो यूपीआई एटीएम लॉन्च किया गया वो है बजाज फाइनेंस के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, ये लॉन्च किया है।
अगला क्वेश्चन 91 की बात कर रहे हैं। शिक्षक दिवस के अवसर पर कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया था? किसके अवसर पर? शिक्षक दिवस के अवसर पर कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय सम्मान से सम्मानित किया गया था? ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। साठ, पैंसठ, सत्तर या फिर पचहत्तर। तो पचहत्तर शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। भारत के पहले एआई संचालित एंट्री ड्रोन सिस्टम का नाम क्या है? भारत का सबसे पहला जो एआई संचालित एंट्री ड्रोन है उसका नाम क्या है? ए प्रखर, बी चेतक, सी इंद्रजाल या फिर डी गगनयान। पहला है जो इंद्रजाल है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। चंद्रयान थ्री के काउंटडाउन को आवाज़ देने वाली साइंटिस्ट कौन थी जिनका हाल ही में निधन हो गया था? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पेट की एग्जाम में पूछा जाएगा। N Valarmathi, V R Lalithambika, C Moumita Dutta या फिर डी टेस्सी थॉमस। ये कौन थी? तो ये थी L Valarmathi. Option number A correct हो जाएगा। अगला प्रश्न लेते हैं। पुरुष हॉकी एशिया कप का खिताब किस ने जीता था? पुरुष हॉकी एशिया कप खिताब भारत, पाकिस्तान, सिंगापुर या फिर बांग्लादेश ने। तो पुरुष हॉकी जो एशिया कप खिताब जीता था भारत ने जीता था। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। ज्यूरिख डायमंड लीग चैंपियनशिप 2023 में नीरज चोपड़ा ने कौन सा मेडल जीता है? स्वर्ण, रजत, कांस्य या फिर इनमें से कोई सा पदक नहीं। तो इन्होंने जीता है रजत पदक। ऑप्शन बी करेक्ट होगा, सॉरी। किस राज्य ने महिलाओं के लिए गृह लक्ष्मी योजना शुरू की है? किसके लिए? महिलाओं के लिए गृह लक्ष्मी योजना शुरुआत की है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक या फिर असम ने। गृह लक्ष्मी योजना की शुरुआत किया गया है कर्नाटक सरकार के द्वारा। Option number A correct, C correct है, सॉरी। युद्धपोत महेंद्रगिरी को किस शिप शिप बिल्डर लिमिटेड ने तैयार किया है? Goa shipyard limited, Cochin shipyard limited, Mazagon dock shipyard ship builders या फिर एबीजी शिप यार्ड लिमिटेड। यह बनाया गया है मझगांव डाक शिप बिल्डर्स के द्वारा। ऑप्शन सी करेक्ट है। किस देश ने joint military exercise bright star 23 का आयोजन किया जाएगा? किस देश में joint military exercise bright star 23 का आयोजन किया जाएगा? फ्रांस, तुर्की, कतर या फिर मिस्र में। यह आयोजन किया जाएगा मिस्र में। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? किसमें? वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में gold medal Neeraj Chopra, DP Manu, Kishore Jena या फिर रोहित यादव। तो सबसे पहले कौन बने हैं? ये हैं Neeraj Chopra. Option number A correct हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन लेते हैं, काजीरंगा नेशनल पार्क की पहली महिला फील्ड डायरेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? रीता चौहान, डॉक्टर सोनाली घोष, अदिति सिन्हा या फिर प्रेमलता ठाकुर। तो ये महिला डायरेक्टर कौन है? ये हैं doctor Sonali Ghosh. Option number B correct है। इस सेशन को हमने 100 तक कंप्लीट किया है, यानी कि 41 से लेकर के 60 तक, 100 तक, सॉरी 100 तक। इसमें लगभग हमने 60 क्वेश्चन कवर किए हुए हैं और कल आपको सुबह 100 क्वेश्चन की सीरीज मिलने वाली है 7 बजे। तो धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। और इसके, इसकी पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करेगा, ज्वाइन करना पड़ेगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बहुत बहुत नेशनल पार्क की पहली महिला फील्ड डायरेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो यहाँ तक हमने कर लिया था। अब बात करते हैं एक सौ एक से। चलिए, हाल ही में खबरों में रहा पीएम उषा अभियान का संबंध किससे है? नीति आयोग से, शिक्षा मंत्रालय से, स्वास्थ्य मंत्रालय से या फिर इनमें से कोई नहीं। किसका संबंध? पीएम उषा अभियान की बात की जा रही है तो इसका जो संबंध है वह शिक्षा मंत्रालय से है। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सफाई कर्मचारियों को आयुष्मान भारत योजना में शामिल किया है? किसमें? आयुष्मान भारत योजना में किसको? सफाई कर्मचारियों को। असम, उड़ीसा, हिमाचल प्रदेश या फिर मणिपुर। तो किस राज्य के कर्मचारियों को शामिल किया गया है? तो हिमाचल प्रदेश है, यहाँ के कर्मचारियों को, यानी किसको? सफाई कर्मचारियों को आयुष्मान भारत योजना में शामिल किया गया है। तो इस तरह से सी ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट हो जाएगा, सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, हाल ही में कहाँ अवस्थित Indira Gandhi memorial tulip garden को वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में शामिल किया गया है? देहरादून, श्रीनगर, दार्जिलिंग या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यह किया गया है श्रीनगर में। ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है। कौन सा? वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड, इसको शामिल किया गया है। और यह गार्डन कहाँ का है? यह जो है श्रीनगर का गार्डन है, ट्यूलिप गार्डन है ये। हाल ही में चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर सफलतापूर्वक उतरने वाला पहला देश कौन बन गया है? यह भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। चंद्रयान थ्री से रिलेटेड जितने भी आपके फैक्ट हैं <coughs> सॉरी, वो सभी आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। अमेरिका, रूस, चीन या फिर भारत, इसको कौन नहीं जानता है? बेसिकली भारत है। डी ऑप्शन करेक्ट है। और चंद्रयान कब लैंड किया था? 23 अगस्त को। और उसको क्या मनाने की घोषणा की गई है, ये आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है। कल ही हमने उस क्वेश्चन को डिस्कस किया हुआ था। अगला क्वेश्चन लेते हैं, भारत निर्वाचन आयोग ने किसे नेशनल आइकन के रूप में चुना है? भारत निर्वाचन आयोग ने किसे नेशनल आइकन के रूप में चुना है, ये आपसे पूछा जा रहा है। विराट कोहली, कपिल देव, सचिन तेंदुलकर या फिर सौरव गांगुली। तो नेशनल आइकन के रूप में सचिन तेंदुलकर जी को चुना गया है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। इनका संबंध खेल से है, इसमें भी क्रिकेट से है। कौन नहीं इनसे परिचित है।
अगला क्वेश्चन लेते हैं, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के लिए नए अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? किसके लिए? नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के लिए नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? Justice Prakash Srivastava, justice Umesh Sinha, justice Ramesh Kumar Singh या फिर जस्टिस दीपक कुमार मिश्रा। यह चुना गया है जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव को। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं, इसरो ने चंद्रयान थ्री मिशन के साथ भेजे गए रोवर को क्या नाम दिया है? विक्रम, ज्ञानगंगा, जिज्ञासा या फिर प्रज्ञान। तो चंद्रयान थ्री के साथ जो रोवर भेजा गया था उसका नाम पूछा जा रहा है आपसे, उसका नाम था Pragyan. B D option correct हो जाएगा, Pragyan rover. Indian coast guard ने समुद्री सहयोग बढ़ाने के लिए किस देश के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? किसने? इंडियन कोस्ट गार्ड ने। इंडोनेशिया, फिलीपींस, फ्रांस या फिर जर्मनी के साथ। तो समझौता जो ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया है वह किया गया है फिलीपींस के साथ में। ऑप्शन बी करेक्ट है। थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया है? कहाँ के? थाईलैंड के नए प्रधानमंत्री प्रयुत चाओ चा, रेथा थाविसिन, इंगलक सिनावात्रा या फिर इनमें से कोई नहीं। ये है रेथा थाविसिन, बी ऑप्शन क्या है? करेक्ट है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर क्या रखा गया है? खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदलकर क्या रखा गया है? जागृति महिला लीग, अस्मिता महिला लीग, किरण महिला लीग या फिर बेटी महिला लीग। किसका नाम बदला गया है? खेलो इंडिया महिला लीग का नाम बदल करके क्या किया गया है? तो अब क्या गया है? अस्मिता महिला लीग। किसका नाम पहले था खेलो इंडिया महिला लीग, अब इसका नाम हो गया है अस्मिता महिला लीग। तो बी ऑप्शन क्या है? करेक्ट हो जाएगा। ब्रिक्स समूह का पंद्रहवां शिखर सम्मेलन किस देश की अध्यक्षता में आयोजित किया जा रहा है? ब्रिक्स समूह का पंद्रहवां शिखर सम्मेलन किस देश की अध्यक्षता में आयोजित किया जा रहा है? ब्राजील, भारत, चीन या फिर दक्षिण अफ्रीका। तो यह है, यह है कौन सा है यह? यह दक्षिण अफ्रीका, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं, मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना कौन सा है? मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना का शुभारंभ किस राज्य ने किया है? मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हिमाचल प्रदेश या फिर बिहार। किसका? मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना। तो यह है मध्य प्रदेश, ए ऑप्शन करेक्ट है।
शतरंज विश्व कप के फाइनल में पहुंचने वाले दूसरे भारतीय कौन बने हैं? किसमें? शतरंज विश्व कप में के फाइनल में पहुंचने वाले दूसरे भारतीय कौन बने हैं? कृष्णन शशि किरण, निहाल सरीन, आर प्रज्ञानंद या फिर डी पेंताला हरिकृष्ण। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, आर प्रज्ञानंद बने हैं, सी ऑप्शन करेक्ट है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। बीसवीं आसियान भारत आर्थिक मंत्रियों की बैठक का आयोजन कहाँ किया गया है? मलेशिया, भारत, इंडोनेशिया या फिर थाईलैंड। कहाँ किया गया है? तो यह किया गया है इंडोनेशिया में, ऑप्शन सी करेक्ट है। एशियाई जूनियर स्क्वैश चैंपियनशिप के अंडर 17 कैटेगरी में किस भारतीय ने गोल्ड मेडल जीता है? किसमें? एशियाई जूनियर स्क्वैश चैंपियनशिप अंडर 17 कैटेगरी में किस भारतीय ने गोल्ड मेडल जीता है? वो भारतीय है Anahat Singh, option C correct है। हाल ही में किसे महाराष्ट्र सरकार द्वारा स्थापित पहला उद्योग रत्न पुरस्कार दिया गया है? मुकेश अंबानी, गौतम अडानी, रतन टाटा या फिर फाल्गुनी नायर। यह पुरस्कार मिला है रतन टाटा जी को, ऑप्शन सी करेक्ट है। कौन सा? उद्योग रत्न पुरस्कार, तो सी ऑप्शन क्या है? करेक्ट हो जाएगा। मुफ्त आईवीएफ ट्रीटमेंट देने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? बिहार, गोवा, महाराष्ट्र या फिर हरियाणा। मुफ्त आईवीएफ ट्रीटमेंट देने वाला जो पहला राज्य है वह है Goa. Option B will be correct. Next question लेते हैं। शत्रुजीत सिंह कपूर किस राज्य के नए पुलिस महानिदेशक बने हैं? शत्रुजीत सिंह कपूर किस राज्य के नए पुलिस महानिदेशक बने हैं? राजस्थान, उत्तर प्रदेश, पंजाब या फिर हरियाणा। ये बने हैं हरियाणा के, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। किस देश ने फीफा महिला विश्व कप 2023 का खिताब जीता है? अर्जेंटीना, ब्राजील, इंग्लैंड या फिर स्पेन। फीफा महिला विश्व कप 2023 का खिताब जीतने वाली, जीतने वाला जो देश है वो है स्पेन, ऑप्शन डी करेक्ट है। ये फीफा महिला की बात हो रही है, पुरुष की बात नहीं हो रही है। अगला क्वेश्चन लेते हैं। कमल के फूल की नई किस्म नमो 108 को किस रिसर्च इंस्टीट्यूट में विकसित किया गया है? National botanical research institute Lucknow, राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान, national botanical research institute Howrah या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो कमल के फूल का नया किस्म है या फिर नई प्रजाति है नमो 108, इसको विकसित किया गया है national botanic botanical research institute Lucknow के द्वारा। तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस भारतीय मूल के नेता ने सिंगापुर के राष्ट्रपति चुनाव के लिए क्वालिफाई किया है? पवन नागार्जुन, थर्मन सनमुगरत्न सनमुगरत्नम, अभय देशपांडे या फिर कृष्ण देवकृष्णन। ये क्वालिफाई किए हैं थर्मन सन, जो अजीब नाम है वही है, ऑप्शन बी करेक्ट है। भारत ने खगोल विज्ञान और खगोल भौतिकी के सोलहवें अंतर्राष्ट्रीय ओलंपियाड में कौन सी रैंक हासिल की है? पहला, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा? तो भारत को रैंक रैंक मिला है दूसरा। इस तरह से बी ऑप्शन क्या है, करेक्ट हो जाएगा। पंद्रह अगस्त 2023 को भारत में कौन सा स्वतंत्रता दिवस मनाया गया है? तिहत्तरवां, सतहत्तरवां, उन्यासीवां या फिर इक्यासीवां? पंद्रह अगस्त 2023 को पूछा जा रहा है कि कौन सा स्वतंत्रता दिवस मनाया गया है, तो यह है सतहत्तरवां। ऑप्शन नंबर बी क्या है, करेक्ट हो जाएगा। हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज ADEX launch किया गया है? महाराष्ट्र, उड़ीसा, तेलंगाना या फिर छत्तीसगढ़? यह किया गया है तेलंगाना के द्वारा। सी ऑप्शन क्या है, करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस हॉकी टीम ने मेंस एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 का खिताब जीता है? किसका? हॉकी टीम ने यानी मेंस एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023 का खिताब किसने जीता है? मलेशिया, पाकिस्तान, दक्षिण कोरिया या फिर भारत ने? तो यह है भारत। किसका? मेंस एशियन चैंपियनशिप ट्रॉफी 2023। ये ट्रॉफी किसका है? हॉकी का है, ये भी पूछा जा सकता है। चलिए, भारतीय रिजर्व बैंक ने बैंकों में जमा अनक्लेम्ड डिपॉजिट्स का के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया है? उद्गम पोर्टल, सहज पोर्टल, मदद पोर्टल या फिर विश्वास पोर्टल? बात की जा रही एक सौ छब्बीस की, तो यह है Udgam portal, option A correct है। हाल ही में किस भारतीय धाविका को डोपिंग के चलते चार साल के लिए बैन किया गया है? किसके चलते? डोपिंग के चलते। हिमा दास, अन्नू रानी, दूती चंद या फिर दीपिका सिन्हा? यह है Dutee Chand, option C correct है। इको फ्रेंडली डेबिट कार्ड, कैसा? Eco friendly debit card launch करने वाला भारत का पहला बैंक कौन बना है? Airtel payment bank, Paytm payment bank, Jio payment bank या फिर फिनो पेमेंट बैंक? यह है Airtel payment bank, A option सही है। 28 अगस्त 2023 को पूरे भारत में भारत छोड़ो आंदोलन की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई है? सतहत्तरवीं, उन्यासीवीं, अस्सीवीं या फिर इक्यासीवीं? कब किसकी बात हो रही है? भारत छोड़ो आंदोलन। यह वर्षगांठ कौन सी है? तो यह वर्षगांठ है इक्यासीवीं, ऑप्शन डी सही है।
किस खेल से संबंधित भारतीय खिलाड़ी मनोज तिवारी ने खेल से संन्यास लेने का ऐलान किया है? फुटबॉल, हॉकी, क्रिकेट या फिर टेनिस। तो मनोज तिवारी किस खेल से संबंधित हैं? तो इनका जो खेल है वह खेल है क्रिकेट। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन लेते हैं। भारत के पहले three D printed post office sorry Bharat के पहले three D printed post office building का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? बेंगलुरु, नई दिल्ली, मुंबई या फिर कोलकाता। तो यह है कौन सा है यह? यह बेंगलुरु है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। यू ट्वेंटी विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले चौथे भारतीय कौन बने हैं? दीपक पुनिया, दीपक पुनिया, मोहित कुमार, रवि दहिया या फिर पलविंदर चीमा। तो ये हैं Mohit Kumar, option B correct हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन लेते हैं। कितने भारतीय युवाओं को international young eco hero award 2023 के लिए 2023 के लिए नामित किया गया है? दो, तीन, चार या फिर पाँच। तो ये है ऑप्शन नंबर डी पाँच, डी करेक्ट हो जाएगा। भारतीय राष्ट्रीय महासागर सूचना सेवा केंद्र में ने नाविकों के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? सेतु समुद्रम, समुद्र, महासागर या फिर सागर। तो यह लॉन्च किया गया है समुद्र, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। भारत ने इंडिया स्टैक साझा करने के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? केन्या, श्रीलंका, त्रिनिदाद और त्रिनिदाद और टोबैगो या फिर मालदीव। यह समझौता किया है त्रिना, त्रिनिदाद और टोबैगो के साथ, ऑप्शन सी करेक्ट है।